नमस्कार, महुआ मोती चानल में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है शिवानी जी की आज की कहानी है शर्थ जो एक बहुत सिंपल सी, बहुत साधारण सी कहानी है दोस्त्रियों के बीच आपसी स्पर्धा, आपसी जलन को बहुत स्वाभाविक रूप से दर्शाती है इसलिए इस कहानी के बारे में कहने को बहुत कुछ नहीं है तो बिना देर किये मैं आज ये कहानी शुरू करना चाहती हूँ और अगर आपको कहानी ठीक लगे तो मेरे चानल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले मुर्ग रोस्ट होगा सरकार खान सामे ने परदे से जहाँक कर पूछा हाँ, और सब बन गया है अली? रमा ने फूल दान ठीक करते करते पूछा जी सरकार, बिर्यानी तयार है फिश मैकरोने बना कर फ्रिज में रख दी है और कोफता, कोर्मा सब तयार है बस सीख्ची बनने को है अली की फ्रेंच कट सफेद ताड़ी के बाल भी आज विशेश करीने से संवरे थे ठीक है, रमा ने फूल दान उसे थमा कर का इसे खाने की मेज पर लगा देना और देखो, मुर्ग वैसा ही बने जैसा लॉड आशले की दावत पर बना था तुम्हारी तारीफ पंडित जी तक पहुँच गई है अली अब लगता है तुम हमारे हाथ से छिटक जाओगे नहीं सरकार कथे से सनी 32 दिखा कर अली ने कहा वैसे खुदा जूट ना बुलवाए रोज अमेरिकी एमबेसी वाले बुलावा भेज रहे है पर आपका नमक खाया है मजाल है जो कोई पहुचा पकड़ ले आप अराम से तयार हो लीजे मुर्ग ऐसा बनेगा इंशालला कभी बना नहीं होगा अली की जिंदगी बावर्ची खानों में गुजरी थी अंग्रेज इतावली और जर्मन फौजी अफसर रियासत के रजबाडे उनके शौकीन रेजिडेंट सबकी उची उची पसंदों को उसने चुटकी में जिमा दिया था मुर्गा बनाने की हर बारी कियां उसके जरजर हाथों में सद गई थी कई सर्टिफिकेट से उसका बक्सा भरा पड़ा था पर हिंदुस्तान आजाद हुआ तो उसकी आजादी चली गई खुदा बचाए इन हिंदुस्तानी में साहबों से पहले एक कमिशनर साहब की यहां नौकरी की सुना था आएस साहब हैं पूरे डिविजन का शेहन शाह और वो भी अपने ही मुल्क का चट से अली ने नौकरी कर ली दूसरे ही दिन में साहब आलू गिन गिन कर देनी लगी और एक दावत के दिन एक सिगरेट के डिब्बे में डालडा दे कर बोली खान सामा बढ़िया मुर्ग बनाना समझे और इसी घी में कोफते भी बना लेना हली से नहीं रहा गया अकड़ कर बोला उस्ताखी माफ हो गरीब परवर मुर्ग तो बादशाही तबियत का होता है इत्ते से घी में तड़प तड़प कर रह जाएगा बस उसी दिन उसे जवाब मिल गया फिर गया एक डेप्यूटी सेक्रेट्री के हाँ जहां उसकी लाई चीजें में साहब फिर तराजू पर तोलती और हर छटाग पर उसका इमान तौला जाता अली वहां से भी छोड़ा आया और अन्त में उसकी नाव किनारे लग ही गई उसकी इन में साहब में जैसी चांसी सूरत पाई थी वैसी ही मीठे चश्मे की तबियत भी दिन रात दावतें होती प्राइम मिनिस्टर से लेकर राज दूतों तक की भीर लग जाती थी पर आज की दावत सबसे बढ़िया होगी अली समझे में साहब ने कहा और वो जी चांसे जुड़ गया था सच आज की दावत में रमा बाजी मार ले जाना चाहती थी अपने ड्रॉइंग रूम के वैभव को उसकी मुगधा दृष्टी बार बार चूम रही थी एक-एक पेंटिंग चार-चार हजार से कम की नहीं थी कहीं दिवार पर उसका प्रधान मंत्री के साथ चित्र टंगा था कहीं वो महरानी एलिस्बिट से हाथ मिला रही थी और किसी चित्र में वो धूप का चश्मा लगाए पोलो के विजेताओं को पुरसकार के कप वित्रित कर रही थी विदेशी आत्रा से लाए गए उसके सूबिनियर यत्र तत्र बिखरे पड़े थे देखते ही लगता था कि किसी डिप्लोमाट की सुरुची पून बैठक का कक्ष है आज आएगी लीला वही लीला जिस से वो अपने जीवन की सबसे बड़ी शर्थ हार गई थी ठीक बीस वर्ष पहले आज उसकी हार का बदला लेना होगा लीला का चित्र उसने कल ही इव्ज वीकली में देखा था कितनी मोटी और बेडॉल होकर फूल गई थी बेचारी लीला आज तुम देख लोगी कि तुमारा आनंद मुझे देखकर फिर वैसे ही उनमत्थो उठेगा अपनी नासमजी पर मनी मन जुन्ज लाएगा खीजेगा और बाहर भीतर जाते मुझे ही देखेगा केवल मुझे तुम्हे नहीं तुम्हारे यौवन ने तुम्हें दगाबाज मित्र की भाती छोड़ दिया है और मैं जोर से हसने को जी हो आया रमाकार दो साल में वो पूरे चालिस की हो जाएगी पर क्या उसके चिकने से भोले चेहरे पर एक भी जुर्री उबरी थी उन मस्तानी आँखों का जादू रती मात्र भी कम हो पाया था उसकी मंदोदरी देहवलरी क्या अभी भी वन्यलतासी लचीली नहीं थी बीस वर्ष पहले उसके जी में आया था कि इस नागिन सी लीला की छाती को चीर कर उसका खून पी ले और आज कितने आग्रह से उसने उस लीला को डिनर पर बुलाया था अपने पती से उसने कभी नहीं कहा और कहती भी क्या यही आनंद पांडे जब आयेस में सर्व प्रथम निकल कर कटी पतंग सा विवाह के मारकेट में आगिरा तो सम्रद जनक वर्ण दल बांद कर उसकी कटी डोर पकड़ने तूट पड़ा था जूट के व्यवसाई श्रीकांद जोशी जिनकी मेम सी गोरी दूहिता के लिए कितने ही परवतिये रससिद्ध कवीश्वरों ने कविता के पोथे के पोथे लिख मारे थे सिविल सर्जन राघव पंथ जिन्होंने अपनी श्यामा पुत्री के द्वारचार में ही एक चीनी की मिल देने की घोशना कर पूरे कुमाउं समाज में खलबली मचा दी थी और भोलेश्वर जोशी जिन्हे कुमाउं के उच्च गोत्री ब्राम्भणों ने बहुत नीच कुल के जोशियों से संबधित सिद्ध कर दिया था अपने अपमान का बदला लेना चाहते थे मू मांगे दामों आनंद को जमाता रूप में खरीद कर किन्तु रमा उन सब मूर्खों की महत्वा कांग्शा की प्यर्थता जानती थी उसके पिता की स्कूल मास्ट्री ने उसके दस प्राणियों के परिवार को मध्यवर्गी इस तर से भी बहुत नीचे पटक दिया था वो जानती थी कि उनके अभाव ग्रस्त ग्रह में केवल तीन नीग्रों होट वाले मोटे मोटे प्याले और पांच बदरंग तश्त्रियां थी कभी कोई सम्मानित अति थी आजाता तो पिछवाडे का द्वार खोल कर वो अपने छोटे भाई बहनों में से किसी को दोड़ा कर पडोस से चम्मच मांगने भेज देती एक तश्त्री में आद पाव मिठाई विखेर विखेर कर ऐसे सजा देती जैसी धेर सी दिखने लगे भाई बहनों को सिखाना पढ़ाना भी पड़ता था देखो मेहमानों का मूमत ताकना खबरदार जो टुकड़ा भी लिया कह देना हमने अभी खाया है अतिथी के जाते ही उसका अनुशासन भंग हो जाता और भाई बहनों का जत्ते का जत्ता तूट परता मिंटों में ही तश्त्री साफ हो जाती मा की फटी साणियों का आवरण ओरते ओरते घर की एक मातर रजाई अपना अस्तित्व खो बैठी थी पर फिर भी चिरदारेद्र से पूरी तरह निगले जाने पर भी स्कूली मास्टर रामदत पंद का काट का पहाड़ी मकान सदा द्यूतिमान तारे साही जमकता भुनिया बुआ जब कभी माय के आती अपनी भावी से यही कहती जो भी हो नान बोजियू बच्चे तो तुम्हारे खरे कुंदन के टुकड़े हैं एक से एक कंधर किर्नर देख ले न अपनी यही रमुली लाखों की भीड में चमक कर ही रहेगी क्यों नहीं मांगती आनंद की कुंदली बुआ के छेड़े गए इसी प्रसंग ने रमा की दुनिया बदल दी बार बार वो आइने में अपना चेहरा देखती और लाल पर जाती तुम भी लली हो लली कहां राजा भोज कहां गंगु तेली कैसे कैसे लाट कमिशनर रुकमी को पान सा फेर रहे हैं मुझे क्या पूछेगी एक लंबी सांस खीच कर उसकी मां फिर उधड़े उन का मोजा बुनने लगती कितनी खीज उठी थी उसे अम्मा पर उस दिम लेकिन वो जानती थी कि उसका सौंदर रही पिता के वैभव का दियोतक नहीं है गर्व से उसने घर के एक मात्र दरपण में घूम घूम कर हर कोण से कितनी बार अपना चेहरा देख डाला था एक तुक का आइना भी तो नहीं था घर में एक मात्र दरपण में बड़ी सी काली दरार थी रंग बिरंगे नाना प्रकार के बिनाका के ट्रांसपर छोटे भाई ने इधर उधर चिपका दिये थे एक साथ पूरा चेहरा देखने का कोई उपाय ही नहीं था कभी एक जोड़ा रसीली चित्वन दिख चाती तो कभी एक फांक मूंगिया अधर अपने अंग प्रत्यंग पर रमा को गर्व था एक तो वो वयह संधी की उस उची सीड़ी पर खड़ी थी जहां से अपने सद्य प्राप्त यौवन धन की शुरेशता सबसे प्यारी लगती थी अपने दरिद्र ग्रह से भी वो राजरानी थी अपने अग्यात कालपनिक वर के हिरदय की एक छत्र सामरागी किन्तु बुआ के प्रस्ताव ने अग्यात वर को सहसा उजाले में खीच कर रख दिया था अब उसे आनन्द के हर कोट और स्वेटर का रंग कंठस्त था आनन्द की माता रुकमा उसके पिता के बाले सखा की पत्मी थी इसी रिष्टे से वो उसे कहती थी रुकमा चाची अनन्द के पिता सेकरेटरियेट में कलर्ग थे किन्तु पुत्र की महिमा ने उनके कलर की जीवन का समस्त कलुष धो पूँच कर रख दिया था नजर बाग में उनके दुमंजिल मकान का नक्षा ही बदल गया था पहले काया पलट हुई थी बैठक की सब तिब्बती आसन और पहाड़ी चुटके जिन से सदा पानी में भीगे कुटे किसी बद्बू आती थी उठा कर गोदाम में फेग दिये गए थे उनका स्थान एक जखा जख करते मिर्जापुरी कालीन ने ले लिया था एक सोफा सेट भी आ गया था और आनंद की दोनों बहनों को अंग्रेजी स्कूलों में ताखिला करवा दिया गया था किसी भी अतिती के आते ही वो दोनों अपनी नई सीखी अंग्रेजी कविता की आवरिती कर बेचारे अतिती का खोपड़ा ही चाट कर रग देती 22 वर्ष में पहली बार उन्हें लखनव की गर्मी असहय लगी और पूरा परिवार अल्मोडा आ गया अल्मोडा का शांत नगर भी एक बिसरे दरिद्र सनेही आत्मिय सा है जो अपने राजसी प्रवासी स्वजनों द्वारा वर्षों से निराधर से भुलाये जाने पर भी मिलते ही अवहेलना की कसक को भूल कर बाहों में भर लेता है आनंद के पिता भुवन चंद को भी अल्मोडा ने गले लगा लिया पूरा आंगन महिलाओं से भर गया किसी ने रुकमा की छटी की पूरियां खाई थी किसी ने उसके विवा के दिन उसकी लटी गूंथी थी अधिकांच व्यभार चतुर महिलाएं अपनी विवाय योग करन्याओं को भी लेती आई थी नजाने कब कौन रुकमा के वांचनी एक उवर को हथिया ले रुकमा सब के स्ने और लाड में हाथों ही हाथों उचलती जा रही थी बाइस वर्ष परश्चात मिली आत्मी इस वजनों की भीर में वो सरस डुपकियां लगा रही थी कि दिग गई रमा की अम्मा हाई देज्यू उमर हो गई पर तुम्हारे निगोडे रूप ने हाथ नहीं मानी हाई मैं कहां जाओं एक बाल भी तो सफेद नहीं हुआ तुम्हारा और मुझे देखो कहकर उसने अपने खिच्डी बालों से आचल हटा लिया सचमुच वो अधेड हो गई थी मा के पीछे संकोच से सिम्टी रमा को खेच कर रुकमा ने गले लगा लिया आहा क्या कुमया रंग पाया है दीजियो तुमारी चोकरी ने जी में आ रहा है चंदन के धोके में माथे पर घिस लूँ चन भर में ही रुकमा ने सैक्डों बाते पूछ ली रमा की मा घर लोटी तो हवा में उड़ी जा रही थी और रमा उसके लिए तो उस दिन अपने आंगन में खड़ी काठी अखरोट की हर डाल सोने सी बन गई थी और डाल से जूलते सारे अखरोट नीलम पुखराज और पन्नों में बदल गए थे वो नित्य ही रुकमा के यहां जाती कभी स्वेटर का गला बनाने कभी मुंगाडी तुडवाने और एक दिन भी ऐसा नहीं जाता जब किसी न किसी बहाने आनंद अम्मा के कमरे का एकाद चक्कर ना लगा जाता इतनी उची परीक्षा में टॉप करने वाला मेधावी चात्र उस गंभीर सामानने सी लड़की के सम्मुक सर्वदा अपने को बहुत छोटा ही महसूस करता वो जानता था कि रमा के पिता दरिद्र होने पर भी बड़े ही महत्मा कांशी थे और इसी से आधा पेट रूखा भोजन पाकर भी रमा को इलाबाद से अंग्रेजी साहित्य में एमे करवा रहे थे कमरे से ही कभी केंग लियर कभी ब्राउनिंग की सस्वर आवरती करने पर भी रुकमा के पास बैट कर चावल बींती रमा की गर्धन बेचारा आनंद उठवा नहीं पाता कभी कभी उसे जुंचला हट प्यूटती हद दर्जे की गुमशुम लड़की है आँखी नहीं उठाती एक लीला भी है खितनी आनंदी लड़की किन्तु आनंद मन ही मन जानता था कि रमा की उन नशीली आँखों का जादू ही उसकी जुकी पलकों में छिपा था कभी भी वह उसकी ओर आँख उठाती तो वह सब भूल जाता पहाड़ी ताल के जादूई रंग की भाती ही उन आखों का रंग बदलता रहता कभी भूरा कभी काला और कभी हरा एक दिन आनन्द के साथ रुकमा आंगन में बैठी अकबार पढ़ रही थी कि हाथ में धोती के किनारों की बनी थैली लटकाए रमा की मा आ गए अरे बड़ी धूब में आई देजियू ये क्या कुछ खजूर सिंगल पकाल आई हो क्या मेरे लिए इतना कै बड़े स्ने से रुकमा ने थैली चीन लिए रमा की मा पसीने पसीने होकर जमीन में गड़ सी गई हाई क्यों आ गई वो भुनिया लली के कहने में कहां रुकमा का वैभव कहां उसकी दरिद्र कर्ण्या रमा की थैली खुली और रमा की जन्म कुंडली जमीन पर पड़ी ओ तुम आनंद के लिए लाई हो अच्छा अच्छा रखाऊं ठाकुर जी के कमरे में मिलान करके देखूंगी आनंद लजाकर बाहर चला गया और रमा की कुंडली असंख जन्म कुंडलीयों के अमबार में दब कर रह गई रुकमा अपनी सरलसी दीज्यू से जबान खोल कर कुछ नहीं कह पाई असल में आनंद का रिष्टा उसके वश की बात नहीं थी बड़े बड़े अफसरों की फाईलों को ताश के पत्तों किसी चाल में चल देने वाले उसके पती का क्लर की विवेख ही पुत्र का भावी रिष्टा तै करेगा क्या वो एक साधारन मास्टर की पुत्री को बहु बना कर ला सकेंगे असली और नकली का भेद क्या बता सकने का साहस होगा उसे रुक्मा के पास थी के मकान में रहते थे जेप्यूटी मिनिस्टर भोलेश्वर जोशी दिन रात पास पडोस के खेत की ककड़ी की फलियां चुराने वाला ककड़ी चोर भोलिया नजाने कब तेश का कर्ण धार बन गया था खलवाट चमकते सिर पर सफेद खादी की तिर्ची टोपी, नाव सी तिर्थी, दमकते ललाट पर चंदन की छोटी सी बिंदी, चिकने चुपडे चेहरे पर पवित्रता का केतन सा फेहरा दे थी भोलेश्वर जी की एक ही कन्या थी लीला लीला बचपन से ही रमा के साथ स्थानी स्कूल कॉलेज में पढ़कर बड़ी होई थी किन्तु पिता के सिर की खादी टोपी, जब से टोपी न होकर लक्ष्मी का वरध हस्त बन गई थी, वो पहने लखनव चली गई रूप रंग में अत्यन साधारण ही थी लीला सावला रंग, मोटी नाक और सिकुडा सेम्टा सा ललाट किन्तु रूप रंग ही तो सब कुछ नहीं होता होटो पर, आखों पर, भिन भिन तूलिकाएं फेर कर, वो विधाता की कुशलता में तुरूटिया निकालती रहती रमा प्राया ही उससे सुनती आज बाबुजी ने आनंद जी को चाय पर बुलाया था परसों उन्हें खाने पर बुलाया था पहाडी रसफात बहुत पसंद है ना उन्हें हमारे नए महराज गजब कर रस पकाते हैं रमा वो चटखारे लेकर कहती मन ही मन पेट की आते तक जल जाती पर रमा चुपचाप सब सुनती रहती उसे एक ही बात का संतोश था भोलेश्वर की रत्न जडित कन्या को रुकमा चाची कभी पसंद नहीं करेंगी मैसूर चंदनवन की सबसे श्रेश्ट चंदन की बिंदी भी कुल के कलुष को नहीं धो सकती बहुत पहले भोलेश्वर की विध्वा भावी को लेकर पूरे अलमोडा में बड़ी गंदी गंदी बाते चल रही थी कोई कहता था उनकी भावी डूबी नहीं थी स्वाइम उन्होंने ही हरिद्वार में तीर्थ कराने के बहाने ले जाकर उन्हें गंगा में धकेल दिया था बात जो भी हो सरवथा निर्मूल नहीं थी विधुर भोलेश्वर के वैभव ने उनका कलंग थोड़ा बहुत ठक दिया था किन्तो कुमाओं की प्रसिद्ध होली के बेजोड गानों के रसिया नायक रहते भोलेश्वर लड़कों की शैतान टोली जूम जूम कर उनके द्वार पर होली गाती और प्रत्येक वर्ष उनके पापों की स्मृती ताजी कर जाती उनकी प्रेम कथा को गानों में गूत-गूत कर इधर भोलेश्वर जोशी ने अपना रहन सेहन बदल दिया था बदन पर रहता आंद्र खादी का मिट्टी दाने का कुर्ता और खद्दर की अहिंसात्मक भटके की धोती ब्रह्म मुहूर्थ से ही उनका भजन-पूजन आरंभ हो जाता एक ही समय भोजन करते थे वो भी सूक्ष्म भलाहार आनंद का जन्दिन परता था बैशाखी पूर्णिमा को उसी दिन भोलेश्वर जी के यहां सत्य नारायन की कथा भी थी लीला ने कई बार रमा को बुलावा भेजा और उसे जाना ही पड़ा कथा चल रही थी कि लीला उसे अपने कमरे में खीच कर ले गई चल आ ही गई मुझे लग रहा था आज तू यहां नहीं आएगी आज तो आनंद का जन्र दिन है ना नहीं गई अपनी चाची के यहां बड़े खाने रमा तिल मिला उठी ओ समझ गई कल लीला ने अपनी खिड़की से देखा होगा आनंद के नए स्वेटर को उसके कंधे से लगा कर नाप रही थी चाची किसी काम से बाहर गई और आनंद निशाय जानबूच कर ही बड़ी जोर से छीग दिया सिर टकराते टकराते बज़ गया था और रमा को बड़ी जोर से हसी भी आ गई थी पर उस शनेक मधुर हास पर हास की रजधारा अचानक सूखकर ही रह गई पास की खिड़की से एक सावले निर्मम चेहरे की क्रूर द्रिष्टी दोनों को देख रही थी बुरा मान गई रमा लीला ने उसे खीच कर अपने पलंग पर बैठा लिया कुछ कहने को ही बुलाया था तुझे तेरे इन ही मन मोहन से मेरे रिष्टे की बात चल रही है पगली इसी से सोचा तुझे अगाह कर दूँ बेकार में स्वेटर मत बुनना सब मेनत मिट्टी में मिल जाएगी ही ही कर वो निरलज्जिता से हसने लगी रमा का चेरा च्छन भर को सफेद पड़ गया फिर आश्वस्त होकर वो खड़ी हो गए निर्भीक दृष्टी से लीला की ओर देखकर उसने कहा बात चलने में और रिष्टा पक्का होने में बड़ा अंतर है लीला मैं शर्ट रख सकती हूँ कि चाची तेरा रिष्टा कभी नहीं लेंगी उसे ऐसा नहीं कहना चाहिए था बार बार उसे अपनी अल्प बुद्धीक और आवेश पर क्रोधाने लगा उस साली चाची को पूछे गा ही कौन और तेरी शर्ट ही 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 कर वो फिर हसने लगी रमा जाने लगी तो लेटे लेटे ही लीला ने उसे अंगूठा दिखा दिया तू शर्ट जीत गई लाडो तो मैं तेरी बांदी नहीं तो ये तेरा ही नाम कहकर उसने मोटा काला अंगूठा फिर नचा दिया रमा की आँखों में अपमान के आँसु छलग गए और वो धरधडाती सीड़ियां उतरती घर की ओर भागने लगी संभल के संभल के कहकर उसे सक्री सी गली में किसी की टककर लगी देखा तो आनंद था उसका आंसमों से सना लाल पड़ा चेहरा और उड़े उड़े बाल देखकर आनंद खड़ा ही रह गया क्या बात हो गई रमा क्या लीला ने कुछ कहा है कितने लाड और दुलार से उसने पूछा था पर रमा का जितना क्रोध लीला पर था सबानन पर बरस पड़ा आपका ब्याँ उसी शहजादी से हो रहा है तो हुआ करे किसी को अपने घर बुला कर अपमान करवा के जी नहीं भरा क्या भीचारा भौचक कासा उसे देखता रहा क्या कह रही थी वो उस दिन जरा भी समझ से काम लिया होता रमाने डूपते सूर्य की अरुन रश्मियों से रंजित अलमोडा की उस सक्री सी गली में उसका भविश्य बन सकता था जब आनन ने उसका हाथ पकड़ कर कुछ कहने की चेश्टा की तो वो हाथ छुड़ा कर रोती रोती भाग क्यों गए थी चीड के उस उचे पेड के नीचे जहां से छनचन कर पड़ती किर्णों का रंगीन जाल उसे देवांगना सी सुन्दर बना रहा था क्या वो एक लंबी सांस छोड़ कर उस प्रेमून मत तरुन को अपना नहीं बना सकती थी जाने से पहले रुकमा चाची ने बुलावा भेजा तो उसने रजाई में मू लपेट कर बिमारी का बाहाना बना दिया उसकी मा ही जाकर मिलाई थी अमा और बाबुजी की बातें भी जीर्ण रजाई का आवरन चीर कर उसका हिर्दे विदीर्ण कर गई मैंने तो पहले ही कह दिया था वो हमें क्या पूछेंगे तुमने ही तिक तिक लगाई थी लीला से ही रिष्टा पक्का हो गया है आज आग लगे इस रुकमा के तीरत बरत को आखिर लाई भौजी के यार की बिटिया को अमा का स्वर रुलाई और खीज में डूब कर रह गया धुंदली आँखों पर तूटी कमानी का चश्मा लगाए उसके बाबुजी जब बोड के नीरस स्टाबियोलेशन में डूबे थे भौलेशवर की पैनी राजनैतिक चालों ने आनंद को बांध लिया कुछ दिनों तक रमा अधमरी खटिया पर ही पड़ी रही और फिर भुनिया बुआ उसे अपनी ससुरा लेती गई बुआ के ही पडोस में एक लाल छट की उची सी हवेली थी तराई की सब कोठियों में अधिकी चमकती थी वो कोठी उची महराबे आकाश चूती थी और खिडकियों पर लकडी के बने हाथी घोडे और पहाडी नकाशी में खुदे द्वार पाल वर्निश से चम चम चमक रहे थे बुआ कहती थी इसी को कहते हैं भाग गे उमर भर शनीचर का दान ले लेकर बुद्धी वलब बंडित ने आलिशान कोठी खड़ी कर ली और लड़का आएस में बैठा है क्या पता निकल भी जाए सचमुची गिरींद जोशी निकल ही गया यही नहीं एक दिन सफेद अंगरखा पहन कर पगड़ी धारी पंडित जी रमा का चिन्द मांगने भी आ गए रमा रोई धोई खाना पीना छोड़ा पर बुआ की एक करकश्थ्वनी नहीं उसका गुमान नशे की तरह उतार कर रख दिया लू की पठी और किसे कहते हैं क्या अब दान का तेल लड़के के बदन से चिपका है थोड़े संबंद के ही तो नीचे हैं आग लगे ये कुमाओं की मान मर्यादा अब कहां से लाएं तेरे लिए सेला खोला के जोशी और सिलमटी के पांडे खबरदार जो रोई थोई धूली अर्ग के समय पती के कुल के शांखो चार ने गुंगट के नीचे ही उसकी आँखें भी गोदी थी छी छी आए ऐस है तो क्या है तो शनीचरी के दान देने वाले जोशियों का ही बेटा किन्तु विवा के बीस वर्षों में वो श्वसुर कुलदवारा लिये गए तेल के दान को धीरे धीरे फूल गई पती के उचे ओधे ने उसके पित्र कुल के दारिद्र को धो पोँच कर एकदम ही साफ कर दिया था सब भाई बेहन ठिकाने लग गए थे उसकी सरल सी अम्मा अब कांधी आश्रम की श्वेत रेश्मी साड़ी पहन कर समाद सेविका बन गए थी उसके पती का कद धिगना और नाक मोटी थी नाटे कद की महिमा को उसकी बढ़ती तोन ने और भी बढ़ा दिया था अपनी सुन्दर पत्नी के बगल में वो सचमुच में ही नहीं जचता था किन्तु उसकी फॉरें सर्विस ने उसके शील सौजन्य को और भी निखार दिया था निश्क पठिर्दय का सौंदर जो पानी में तैरते तिनके की भाती स्वैम ही चेहरे पर उभर कर उसे आकर्शक बना डालता है ऐसा ही आकर्शन था गिरींद्र जोशी के चेहरे का भी जो गौरवर्ण आखों में लगता था वो अपस्वास्त की लालिमा से दमकने लगा था अंग अंग पर सुक संतोश की आभा थी दो राम लक्षमर से पुत्र गौर मोहन और शामल केंब्रिज में पढ़ रहे थे विदेश से आई दोनों बेटों की तस्वीर को उसने ऐसे कोनों में सजा कर रख दिया जैसे आते ही लीला को डस ले वो सुन चुकी थी कि विदेश के चरग भी लीला का बांजपन दूर नहीं कर सके थे आज उसने विशेश परिश्रम से ही घंटों लगा कर केश विन्यास किया देख लेगी लीला कि मास्टर की कन्या भी लेटिस ब्रिगिटी बर्डॉर्ट स्टाइल के उन मादिनी से बिखरे बाल बना सकती है दामी रौसिल की चंदन्या साडी में उसका चंपई रंग और भी खिलता है वो ये जानती थी इसी से उसने वही साडी निकाली जिसे पहनने पर लोग श्रीमती केनेडी को देखना भूल कर उसे ही देखते रह गए थे बिना बाहों की मयूर कंठी चोली जिसे उसने आदिवासी नर्तकियों की टोली से नमूना लेकर सिलवाया था उसके रंग से ही घुल मिल गई थी पलकों को बिना मोडे ही छोड़कर विधाता ने जो सामाने से भूल कर दी थी उसे भी उसने सुधार लिया ट्विस्टर से उन्हें घुंगराला बना कर मस्केरा का जाल बिछा कर उसने दरपन पर द्रिश्टी डाली उसके स्ट्रॉबेरी से रसीले होटों को कभी लिपस्टिक से माधुर्य याचना नहीं करनी पड़ी आज भी उसने केवल पानों की लाली से ही उन्हें विलासी बना कर छोड़ दिया आज क्या पच्थावे से सर नहीं धुनेगा अनंद अच्छा हनी मैं उन लोगों को जाकर ले आऊँ अपनी कार में गिरींद कमरे में कहता ही आया और रमा की साज सज्जा को देखकर ठिटग गया बाइजान रमा ये कौन सी साड़ी निका लिये तुमने बेचारे आनंद की बदसूरत लीला का तो कुछ ध्यान किया होता कटकर रह जाएगी तुमें देखकर आज वो मन ही मन कहेगा गिरींद हर बढ़ा कर बाहर गया और रमा का कलेजा इतनी जोर से धड़कने लगा जैसे बाहर आकर ही मानेगा क्या कह गया था गिरींद बेचारे को क्या पता कि आज ही नहीं बीस वर्ष पहले ही उसका सौंदर आनंद से मन ही मन बहुत कुछ कहलवा चुका था ओ नमसकार नमसकार मिस्स जोशी वाह आप तो जरा भी नहीं बदली अरे ये क्या ये आपके बेटों की तस्वीर है देखो तो लीला कितने बड़े बड़े बेटे हो गए हैं मिस्स जोशी के बड़े उसा से आनंद ने रमा के पुत्रों की तस्वीर उठा ली और चश्मा ठीक करके देखने लगा गिरींद्र और रमा का चेहरा पुत्रों की प्रशन सा सुनकर गर्व से खेल उठा रमा ने कंखियों से देखा लीला का स्याह चेरा और भी स्याह पड़ गया था फिर पती के उत्साह में कोई दिल्चस्पी नहीं लेकर वो धम से सोफे पर ही बैठ गई कितनी गर्म हवा चल रही है आनी आज कुछ ज्यादा ही उमस है क्यों है ना मिस्टर जोशी चौड़े पर्स से आईना निकाल कर उसने चेहरे पर पफ फेरा हाँ हाँ बेहत गर्मी है क्या बात है अपने अलमोडा की हवा की कहता गिरींद्र आनंद के पास ही बैठ गया रमा के हाथ पैर क्रोध से ठंडे पड़ गए हद्य बेहुद्गी की सरल पती को तो उसका अपमान छूबी नहीं गया एक अक्षर भी उससे नहीं बोली लीला सचमुच लीला बहुत ही फूल गई थी रंग विदेशों की हवा भी नहीं निखार सकी थी संतान वंचिता अधिकांश नारियों की ही भाती उसका चेहरा जेल के किसी क्रूर महिला वॉर्डन सा बन गया था आनंद की हसी उसके स्वर की परिचित छंकार ने रमा को चुपचाप सा बना दिया था लीला ही धारा प्रवा बोलती जा रही थी साहित्य, राजनीती, डिप्लोमेसी और विदेशी शराब कोई भी विशय ऐसा नहीं था जिस पर बहस नहीं चली अकेली रमा ही सेर जुकाए चुपचाप बैठी रही आनंद और गिरींद दोनों को लीला अपने वानी विन्यास के जाल में पून्ट तया लपेटे जा रही थी खाना लगा तो लीला बिना प्रशंसा के ही जखोर ने लगी रमा के डिनर की ख्याती राजधानी के ओर छोर तक फैली थी कंगली सी लीला मुर्ग का सीना तक निचोड़ कर खा गई पर फूटे मूँ से नहीं निकला कि मुर्ग क्या लाजवाब बना है लीला तो लीला आनन भी पत्नी की ओर बार बार देख रहा था जैसे किसी बहुत बड़ी दावत में पहली बार गया कोई बच्चा आखों ही आखों में अपनी मां से पूछता है ये खालूं वो खालूं और सब की आखें बचाकर आखें दिखाकर मां उसे डपट देती है खबरदार जो कुछ भी लिया ऐसे ही कुछ इशारा कर दिया शायद लीला ने रमा ने देखा सहम का रानन ने प्लेट खिसका दी स्त्रियों को विधाता ने बड़ी ही सूक्ष में द्रिष्टी दी है कौन पती अपने ग्रह का स्वामी है और कौन अपनी पत्नी की शासन की दोर से जकड़ा क्लीव है वो एक ही क्षण में पता लगा ले दिये रमा ने देखते ही तार लिया था कि आनन सदा उसी जंजीर से बंधा रहेगा डिनर के बाद अली एक अध्विती जापानी सेट में अर्भी कहवा ले आया रमा जानती थी की कौफी की ऐसी अनमोल क्रीम डली घूट लीला के ककड़ी चोर बाप को भी नसीब नहीं हुए होंगे आधा ही प्याला पीकर लीला ने मूँ पोच लिया अब चलो आनी बड़ी देर हो गई है उसके कहते ही आनन उसके आदेश की प्रत्यंचा में तीवर सा सद कर उठ खड़ा हुआ कुशल पीटी मास्टर की भाती लीला उसे उठा कर गिरा रही थी अब आखों ही आखों में जैसे उसने कहा दाही ने देख धन्यवाद मिस्स जोशी आनन ने कहा कि दूसकी आखें स्वता ही गिरींद के चेहरे की और मुड़ गई बड़ा ही अच्छा समय कटा भाई जोशी धन्यवाद कहकर उसने गिरींद की मांसल गुदगुदे हाथों को पकड़ कर जोर से हिलाया अतितियों को विदा देने के बाद रमा बरसाती तक चली गई गिरींद और आनन अगे आगे चलने लगे लिला जान बूज करी पिछड़ कर रमा के साथ हो गई रमा का माथा ठनका अचानक ये चलते चलते कैसा सने क्या अपने रूखे दूर व्यवहार के लिए शमा मांगने तो नहीं पिछड़ गई लिला ने रमा का हाथ बड़े लाड से पकड़ लिया और कहा अपने मिया को तनिक संभाल कर खिलाया कर डिप्लोमाट की पत्नी को अपने पती के व्यक्तित्व के तांगे के घोड़े की भाती ही सवार ना पड़ता है देखती नहीं कितनी तोन निकल आई है जोशी की रमा का सुन्दर चेरा व्यथा से नीला पड़ गया उसका पती क्या तांगे का घोड़ा है लीला ने सपश्ठी तो कर दिया कि देख ले आनंद के छटे शरीर को और फिर देख अपने पती के बेडौल मुटापे को लीला भी समझ गई कि उसके विश्बुझे तीर का वार खाली नहीं गया देखो तो रमा उसकी जहरीली हसी ने रमा को फिर डसा ये अंगूठी कैसी है अंकर डायमेंड की है कल ही आनी ने मुझे जन दिन पर दी सोचा तुझे दिखाने को कहा था ना चलते चलते दिखा ही दूंगी पहले रमा स्तब्द रह गई कैसी अंगूठी दिखाने को कहा था क्या कह रही है लीला ओ पगली भूल गई नहीं भूली नहीं होगी हम औरतें कभी शर्थ नहीं भूलती वो फिर हसी रमा का सिर्थ चक्रा गया बीस वर्ष की शर्थ को रमा भूल गई थी पर लीला नहीं भूली थी रमा ने देखा वो उसे अंकर डायमंड की अंगूठी नहीं अपना स्याह मोटा अंगूठा दिखा रही थी